नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Krishi ki baat इंद्र के साथ में। और दोस्तों, आज Krishi ki baat में हम फिर से बात करेंगे पानी की। दोस्तों, पानी ही जीवन है और जब देश में पानी के ऊपर संकट आ जाए तो समझिए पूरे राष्ट्र का पे संकट आ चुका है और साथ ही साथ हम आपके समुदायों पे भी बहुत बड़ा संकट आ चुका है। इसको कोई कल या परसों की समस्या नहीं समझिएगा आप, ये समस्या आज आ चुकी है। और इसका एक छोटा जो मैं आपको उदाहरण बताऊंगा वो ये कि आजकल पानी तीस रुपए का बिकता है, तीस पैंतीस रुपए का, और दूध पच्चीस रुपए का। तो अब आप खुद ही सोच लीजिए कि पानी कितना ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है। और इस बात को समझने के लिए हमारे साथ फिर आ चुके हैं Wire के स्टूडियो में जल पुरुष, the Waterman of India, Rajendra Singh ji. तो समय बर्बाद न करते हुए अब हम Rajendra Singh जी से बात करेंगे भारत में पानी की क्या स्थिति है, नदियों के बारे में, ग्राउंड water के बारे में और पानी से जुड़े हुए कुछ और मुद्दे। तो सिंह साहब, बहुत बहुत आपका जो है स्वागत है The Wire के स्टूडियो में। मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि भारत में आप इस समय पानी को किस रूप में देखते हैं, पानी की क्या स्थिति है या क्या संकट है?
इस वक्त भारत का सबसे बड़ा कोई संकट है तो जल का है। जल का संकट, भूजल के भंडार 72% ओवरड्राफ्ट हो गए, खाली हो गए। धरती के ऊपर का जो पानी है वो खत्म हो गया। जो पुराना कैनाल सिस्टम था, नदियाँ नहरें बहती थी, अब वो प्राय सूखी रहती हैं। नदियाँ, आधी से ज़्यादा नदियाँ, छोटी नदियाँ सूख कर मर गई हैं। जो बड़ी नदियाँ हैं जिनमें पानी बहता है वो पानी नहीं है, वो उद्योगों का गंदा जहरीला तेजाबी पानी है। वो तेजाबी पानी दिल्ली की यमुना हो या बम्बई की मीठी हो या कानपुर की गंगा हो,
जी।
सब में तेजाबी पानी है। इससे अंदाज लगा सकते हैं कि सरफेस पर, सतह पर जो जल है वो अब किस तरह से दूषित हो रहा है। एक तरफ शोषित हो गया 68% ओवरड्राफ्ट, और दूसरी तरफ प्रदूषित हो गया, और तीसरी तरफ नदी जोड़ जैसी भयानक योजनाएं पानी पर अतिक्रमण कर रही हैं, उसका निजीकरण कर रही हैं, उसका व्यापारीकरण करने के लिए सब जुटी हुई है। तो भाई आज की तारीख में तो मुझे भारत का जल का भविष्य सुरक्षित दिखता नहीं है। जल का भविष्य वहीं सुरक्षित हुआ है जहाँ समाज ने संगठित होकर अपने आप अपने पानी का काम किया है।
तो यहाँ पे मैं आपको एक बार रोकूँगा, क्योंकि कई सारे ऐसे दर्शक हैं जो शहरों में रहते हैं, उनको पानी नल से मिलता है और वो पानी के बारे में और कुछ नहीं जानते। जब प्यास लगती है तो पानी मांगते हैं। तो मैं चाहता हूँ जल्दी से अगर आप बता सकें कि नदी का क्या हाल है, उसके बाद भूजल का क्या हाल है, और अंत में आपके जो तालाब और जो जलाशय बचे थे इस देश में, जो जो कई हज़ारों सालों से चले आ रहे हैं, आज में उनका क्या हाल है?
मैंने कहा ना
जी।
कि नदियाँ सूख कर मर गई हैं और जो नदियों में पानी है वो जहरीला और तेजाबी पानी है।
तो मतलब गंगा, आप कह रहे हैं कि गंगा इस समय, गंगा जैसी जो बड़ी नदियाँ हैं, क्या वो नाला समान है कि नाले से भी बदतर हैं इस समय?
हाँ। ना, कानपुर में जाओ तो नाले से भी बदतर है। और हमारी सरकारें कह रही हैं कि हमने गंगा को साफ कर दिया। एक तरफ सरकार के बयान और दूसरी तरफ गंगा का प्रत्यक्ष दर्शन भयानक है।
तो जैसे हमारे जल मंत्री साहब ने कहा, कुछ समय पहले ही दुबई में जब वर्ल्ड water मनाया जा रहा था, वहाँ पे समारोह मनाया जा रहा था लोगों का, तो उन्होंने कहा कि गंगा में जो है छः बिलियन डॉलर लगाए गए और गंगा विश्व की दस सबसे ज़्यादा साफ नदियों में से है। तो क्या मंत्री साहब झूठ बोल रहे थे कि क्या उन्हें वास्तव, क्या उन्हें पता ही नहीं कि वास्तव में स्थिति क्या है?
भाई देखो, वो झूठ बोल रहे थे कि सच बोल रहे थे, मैं तो जज नहीं हूँ ये कुछ कहने का,
जी।
लेकिन मैं ये जानता हूँ गंगा साफ नहीं हुई। गंगा साफ होती तो गंगा फिर वैसी ही विलक्षण प्रदूषण नाशनी शक्ति वाली गंगा होती, जिसमें सत्रह तरह के रोगाणुओं को नष्ट करने वाला बायोफाज और गंगत्व मौजूद था, वो आज नहीं बचा उसमें।
जी। और एक बात इससे और सामने आती है कि इतने सारे बाँध बन चुके हैं गंगा गंगा पे, चाहे वो गंगा हो, यमुना हो या कोई और नदी हो, भारत नए नए बाँध बनाए जा रहा है और वहीं अमेरिका जैसे देश अपने पुराने बाँध तोड़ रहे हैं। यहाँ तक कि बीजेपी के अंदर के कुछ लोग या जो उन विचारधारा के लोग थे, जैसे दीन दीनदयाल उपाध्याय जी, वो बांधों के विरोधी थे। आपको क्या लगता है कि क्या ये बाँध नदी के लिए ठीक हैं? और इन बांधों अगर ठीक हैं भी तो क्या भारत एक सर्वनाश की ओर बढ़ रहा है इन बांधों से?
बड़े ना बाँध नदियों के हत्यारे हैं, छोटे बाँध, छोटे तालाब, जोहड़, ये नदियों के पालनहारे हैं, क्योंकि उन जोहड़ों में, तालाबों में जो पानी रुकता है उससे भूजल का स्तर ऊपर आता है और फिर वो नदी में बहने लगता है। बड़े बांध हत्यारे और जोहड़ तालाब नदी के पालनहारे। तो आज पालनहारों की तरफ ध्यान नहीं है, हत्यारे बनाने की तरफ ध्यान है। बड़े बांध बनाने पर सरकार खर्च कर रही है।
लेकिन क्या ये ठीक है? मतलब क्या आपको लगता है कि फिर किसका फ़ायदा है इसमें? अगर नदी का फ़ायदा नहीं, लोगों का फ़ायदा नहीं, कंपनियों का फ़ायदा है,
तो कंपनियों का फायदा है, वो कंपनियों के फायदे के लिए बड़े बांध बनाए जा रहे हैं। वो इस देश के फायदे के लिए नहीं, नदी के फायदे के लिए नहीं, लोगों के फायदे के लिए नहीं, राष्ट्र के फायदे के लिए नहीं, केवल और केवल कंपनियों के फायदे के लिए बांध बनाए जा रहे हैं। आपको मालूम है सूरज से बनने वाली ऊर्जा तीन रुपये साठ पैसे यूनिट मिलती है। हाइड्रो डैम में बनने वाली ऊर्जा पर अठारह रुपये एक यूनिट पे खर्च होता है।
बताइए। तो जैसे आपने बहुत सटीक तरह से कहा कि इसमें कंपनियों का फ़ायदा है, तो क्या भारत में इस समय जल का निजीकरण बड़ी तेज़ी से हो रहा है? क्या भारत एक ऐसा देश बन रहा है जहां पानी एक उपभोक्ता है, पानी एक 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 वस्तु है जो बाजार की वस्तु है?
भारत के जल का निजीकरण अंग्रेज नहीं कर पाया 200 साल राज करने के बावजूद भी। भारत की जल का, सतही जल का, अधो भूजल का, पाताल जल का किसी भी लेवल पर अंग्रेज हमारे पानी को अपनी कंपनियों को नहीं दे पाए। जहां जहां उनका दूसरे देशों में राज था, फ्रांसीसियों का राज सेनेगल में था तो उन्होंने अपनी स्वेज कंपनी को दे दिया। जहां जहां इनका अंग्रेजों का राज था तो उन्होंने अपनी कंपनियों को पानी दे दिया था। भारत के पानी का निजीकरण अंग्रेज नहीं कर पाए, लेकिन हमारी सरकारें दूध से भी ज़्यादा महंगा पानी बेच रही हैं। दूध से भी महंगा पानी बेचने वाली कंपनियों को लीज और लाइसेंस दे रही है पानी की। हमारे लिए पीने का पानी नहीं है, लेकिन कंपनियों की कमाई बढ़ाने के लिए जगह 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 जहां भी धरती में पानी है वहां की लीज कंपनियों को दी जा रही है। ये जो पानी का निजीकरण है, ये जो पानी का व्यापारीकरण है, ये भारत के संविधान के विपरीत है। भारत का संविधान हमें जीवन का अधिकार देता है, जीने का अधिकार देता है, और ये पानी का निजीकरण हमारे जीने के अधिकार पर अतिक्रमण है।
जी, तो इसी से आपको लगता है सबसे ज़्यादा वो कौन सी पहल है जिससे पानी का निजीकरण तेज़ी से बढ़ रहा है? आपके आपके दिमाग में कौन सी वो चीज़ है या कौन सा वो सरकार का mission है जिससे पानी का निजीकरण और तेज़ी से होगा?
देखो, कोका कोला, पेप्सी, विवंडी, इनको तो पानी के बाजार के लिए, बोतल बंद पानी के व्यापार के लिए दिया जा रहा है, लेकिन जो सबसे खतरनाक पानी का निजीकरण का काम होगा वो लिंकिंग ऑफ रिवर होगा। लिंकिंग ऑफ रिवर ठीक वैसा ही होगा जैसे हमारी बीओटी में सड़कों का बनना,
तो आपका कहना है कि चौवालीस हज़ार करोड़ रुपए जो भारत सरकार लगा रही है केन और बेतवा को जोड़ने में, और सुनने में आ रहा है कि शायद से नर्मदा को भी तापी या इन नदियों से जोड़ा जा रहा है, आपको लगता है कि ये एक गलत कदम है और इसमें कॉन्ट्रैक्टरों का फ़ायदा है या निजी लोगों का फ़ायदा है?
ये भारत के लिए षड्यंत्र है।
थोड़ा सा और बताएँ, किस प्रकार का षड्यंत्र है ये?
ये भारत के पानी को बड़ी कंपनियों के हाथ में सौंपने की कॉन्स्पिरेसी है। ये भारत के पानी को भारत के लोगों के हाथ से निकाल के बड़ी कंपनियों को मालिक बनाने का तरीका है।
जी, तो थोड़ा सा अगर बात अगर बढ़ाते हैं, क्योंकि देखिए अगर ये सच में जिस प्रकार से आप जो स्थिति आप दर्शा रहे हैं, अगर वो सच बात हुई तो 2030 तक कई सारे ऐसे करोड़ों लोग होंगे जिनके पास पानी नहीं होगा। तो वो जो करोड़ों लोग आपकी बात को सुन रहे हैं, वो क्या कर सकते हैं अपना बचाव करने के लिए?
देखिए, पानी का काम केवल राज का अकेले का नहीं होता, पानी का काम राज समाज का साझा होता है। लेकिन राज पानी का मालिक जब बन जाता है जब समाज पानी की देखभाल करना छोड़ देता है। और पानी की देखभाल करने का काम हमारे जो भारत के जल से संबंधित कानून है, उन्होंने लोगों को डरा दिया कि तुम नदी के साथ ये नहीं कर सकते, तुम नदी का पानी मोड़ नहीं सकते, रोक नहीं सकते। और वो किसको नदी कह दें और किसको नाला कह दें, ये सब सरकार को अधिकार है। सरकार ने बम्बई की पाँच नदियों को कागजों में नाले लिख दिया था। हमारी सांगली की महानदी को महानदी नाला ओढ़ा लिख दिया था। तो सरकारें नदियों को नाले लिख रही हैं, उनको नाले लिखने से आसानी हो जाती है, नदी लिखने से उनकी जिम्मेदारी बढ़ जाती है, इसलिए वो नदियों से बचते हैं। नदियों से केवल वो लूटमार करना चाहते हैं। नदियों से नदियों का पानी बेचकर, किसको बेचकर? अपने किसानों को नहीं, कंपनियों को बेचकर।
जी। तो इस अगर समस्या से बाहर निकलना है तो क्या कुछ आप एक जैसे कहते हैं स्टेप बाय स्टेप कुछ तरीके हैं जो आप बता सकते हैं? और मैं आपसे इससे इस सवाल के साथ एक और सवाल पूछूँगा कि आपने रिवर लिंकिंग की तो निंदा करी, लेकिन क्या उसका कोई और उपाय भी है जिसको, जिसके द्वारा उस क्षेत्र में पानी लाया जा सकता है?
देखिए, linking of river, linking of corruption and pollution है।
जी।
ये पानी का privatisation है और पानी जो भारत में सामुदायिकरण था उसका निजीकरण है, बिल्कुल साफ।
जी।
यदि हम इन सारी चीज़ों को देखें कि ये कौन कर रहा है, तो इसके लिए सबसे खतरनाक है लिंकिंग ऑफ रिवर। भारत को लिंकिंग ऑफ रिवर नहीं चाहिए, linking our brain and our heart and our hand with river चाहिए।
और भारत में जो परंपरागत प्रणालियाँ आ रही हैं, चाहे वो चंदेली बुंदेली हों या कोई और जलाशय बनाने की प्रक्रिया, क्या हमें उनको ऊपर वापस से ध्यान देने की ज़रूरत है? क्या आपको लगता है वो एक सोल्यूशन हो सकता है?
उन पे तुम ध्यान नहीं दोगे तो बाजार, पानी के बाजारीकरण के बाद तुम्हारा पानी जीने के लिए और पीने के लिए नहीं मिलेगा, ना जीने के लिए मिलेगा ना पीने के लिए मिलेगा। हमें सामुदायिक विकेंद्रित जल प्रबंधन ही समाधान है। और ये चंदेले बुंदेले हमारे मारवाड़ के कहीं भी जाओ, भारत नब्बे भू सांस्कृतिक विविधता वाला देश है।
जी।
सारी भू सांस्कृतिक क्षेत्रों में अलग अलग तरह का सामुदायिक विकेंद्रित जल प्रबंधन था। आजकल हम उस जल प्रबंधन को भूल गए। हमें उसी जल प्रबंधन के रास्ते पर जाना होगा। यदि हम उस जल प्रबंधन के रास्ते पर जाएंगे तो हम देश को पानीदार बना देंगे।
लेकिन आपकी बात तो ठीक है, लेकिन भारत सरकार ये बात भी कह रही है कि Jal Jevaan mission लाएंगे, अब हर घर तक नल पहुंचाएंगे, तो इसको आप किस प्रकार से देखते हैं?
देखो, मेरी सरकार के लिए, हमारी सरकार के लिए, भारत की सरकार के लिए हर घर में नल पहुंचाना सबसे आसान काम है, क्योंकि नल खरीदने में कुछ बड़ी कंपनियों के फायदे पहुंचाने हैं।
जी। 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 थोड़ा सा विस्तार में बताएं किस प्रकार से, जो दर्शक नहीं समझते हैं जल की बातों को और इस पूरे के पूरे मैकेनिज्म को, तो कैसे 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 करेंगे सरकार, कैसे कंपनियों को पैसा पहुंचाएगी आपके हिसाब से?
अरे उनके जो पाइप हैं वो खरीदेंगे, वो बिना पैसे खरीदा जाएगा क्या?
जी।
तो जब उनसे वो पाइप खरीदेंगे तो उनकी इनकम बढ़ेगी। जो एक रुपये का पाइप है उसको दो रुपये में खरीदेंगे, पाँच रुपये में खरीदेंगे। तो कंपनियों को पाइप खरीदने में बहुत बड़ा लाभ होगा। वो जो पाइप खरीदने में लाभ होगा उसको तो कहीं ना कहीं तो पाइप को दिखाना पड़ेगा। इस देश में एक ऑडिटर जनरल भी होता है, कैग भी होता है, तो कुछ तो दिखाना पड़ेगा।
जी।
वो काम का है कि नहीं है वो अलग बात है। उस नल में जल होगा कि नहीं होगा वो कैग नहीं देखेगा। कैग देखेगा कि जल इन्होंने जो पैसा खर्च किया वो नल लगा कि नहीं लगा। हमारा दुर्भाग्य ये है कि वो देखने वाले भी आधी बात देखते हैं, पूरी नहीं देखते। तो नल तो ये हर घर में लगा देंगे, उसमें तो मुझे डाउट नहीं, हर घर में नल पहुंचा देंगे, कैसे भी पहुंचाए, लेकिन उसमें जल नहीं होगा।
जी।
तो तुम मुझे बताओ नल लगाने का जरूरत क्या है? क्यों लगा रहे हो नल? किसको धोखा दे रहे हो नल लगा के? किसको धोखे में रखना चाहते हो?
जी, यहीं से जो है नल की बात से बातें हैं हम खेत की ओर। सरकार का ये भी mission है कि हर खेत तक पानी पहुंचाना है। कई कई बार सिंचाई की कई कई स्कीमों की बातचीत हो चुकी है, कई बार मोदी जी ने भी आके कई कई बातें टिप्पणियां की हैं। क्या आपको लगता है कि देश के हर खेत तक पानी पहुंच भी सकता है और इस स्कीम का क्या होगा?
जैसे हर घर में नल पहुंचाना चाहते हैं, वैसे ही अब अब हर खेत में ये पाइप पहुंचाना चाहते हैं।
जी। जी।
और उस पाइप में अभी इनका जैसे बजट पैसा आएगा तो बड़ी कंपनियों को वो पाइप की खरीद में पैसा जाएगा, लेकिन उससे काम होगा नहीं।
जी।
हमें खेत का पानी खेत में, गांव का पानी गांव में, जहां पानी बरसता है वहां चलना सिखा दो, जब वो चलने लगे तो पकड़ के धरती के पेट में बैठा दो, फिर ना लगेगी नजर सूरज की, उस पानी से जीवन चला लो। इनको ये बातें समझ में नहीं आती। ये जो साइंस है ये साइंस विद सेंस है,
जी।
और जो इसकी टेक्नोलॉजी है वो संवेदनशील टेक्नोलॉजी है, सिंपल है, नेचुरल है।
तो एक तरफ आपने ये बात कही, मैं फिर से बार बार Ken-Betwa की ओर इसलिए जाता हूँ, कई दर्शकों ने देखा भी था मैं Ken-Betwa की सवारी मैंने की और एक बड़ा अच्छा एपिसोड हमने निकाला था केन नदी के ऊपर The Wire ने। और देखिए उन्होंने कहा है कि जंगल के बीच में बांध बनाएंगे। अब जो बातें आप मुझे कह रहे हैं कि जिस प्रकार से पानी को वहीं रोको, पानी को उसकी उसके पेट में डालो, तभी जो है पानी और बढ़ेगा, तो यहाँ तो पूरे जंगल को उजाड़ा जा रहा है पानी रोकने के लिए और एक बांध बनाने के लिए।
Ken-Betwa link में ये जो टाइगर प्रोजेक्ट है, पन्ना टाइगर प्रोजेक्ट, वो बायोडाइवर्सिटी की दृष्टि से बहुत रिच है।
जी जी। जी।
एक ज़माने में वो नो गो एरिया था,
जी।
लेकिन Ken-Betwa के लिए अब उसको वो बड़े बांध में डुबो देंगे, वहाँ बाढ़ ले आएंगे जंगल में। तो जो जंगल की बाढ़ है वो वहाँ के टाइगर को, जानवरों को, जंगलों को, सबको नष्ट करेगी। इसकी चिंता इन्हें नहीं है। इन्हें केवल एक ही बात की चिंता है कि जिस काम से कंपनियों का फायदा होता हो वो काम करो, उसकी अप्रूवल दे दो, उसकी परमिशन दे दो, उसके पैसे जाने के, कंपनियों के हाथ में जाने के पैसे के रास्ते खोल दो। ये कंपनी ड्रिवन डेमोक्रेसी है, ये कॉरपोरेट ड्रिवन डेमोक्रेसी है। अब तुम कॉरपोरेट ड्रिवन डेमोक्रेसी में यदि पीपल्स डेमोक्रेसी की बात करोगे तो कैसे चलेगा?
ये पीपल्स के बारे में सोचते ही नहीं है, ये तो केवल कंपनी के बारे में सोचते हैं कि कंपनियों को कैसे फ़ायदा हो।
क्या हमारी पानी की जो नीति है वो भी कंपनी ड्रिवन है? क्या ये कहना ठीक होगा?
भारत की जल नीति कॉरपोरेट नीति है। हमने राजस्थान में एक बार जल नीति बनाई थी, वो जल नीति सामुदायिक नीति थी, उसको फिर सरकार आई तो सरकार ने बदल दिया।
जी। तो अब आप ये बताएँ कि अगर थोड़ा सा आप सॉल्यूशंस की बात थोड़ी और की जाए तो अगर इस निजीकरण से हम समुदायीकरण की ओर बढ़ें तो वो कैसा दृश्य होगा? अगर मैं मान लीजिए आपकी बात गांव में सुन रहा हूँ तो एक गांव को या एक ब्लॉक को क्या करने की आवश्यकता है जिससे वो अपना पानी बचा सकें और अपने आप को पानी की समस्याओं से एक तरह से फुल प्रूफ कर सकें या अपने आप को बचा सकें भविष्य में भी?
देखिए, इसके लिए सिंपल तरीका है, जहाँ पानी बरसता है ना, उस पानी को वहीं पकड़ के
जी। मतलब कैसे टांके बनाएं, तालाब बनाएं?
जोहड़ बनाएं, तालाब बनाएं, टाँके बनाएं, चेक डैम बनाएं, एनिकट बनाएं, जहाँ गली है वहाँ गली प्लैगिंग करें, वहाँ जहाँ नाले हैं वहाँ नाला बंडिंग करें। देखो, ये एक तरीके से नहीं होगा। मैंने कहा ना, अब देश में नब्बे तरह की एग्रो इकोलॉजिकल क्लाइमेटिक जोन है, तो नब्बे ही तरीके नए खोजने पड़ेंगे।
जी जी।
सारे देश में तुम एक जैसा पानी का काम करोगे क्या? ये तो सरकारें करती हैं, एक एक लाइन का एक कानून बना देंगी और पूरे देश में आंख मीच के लागू करवा देंगी।
नहीं नहीं। जी। जी।
अरे यार, हम लोग हैं तो लोगों को लोगों का सम्मान और प्रकृति का सम्मान करके प्लान करना पड़ेगा।
जी।
हर क्षेत्र में अलग अलग तरह की संरचनाओं का निर्माण करना पड़ेगा। जैसे तुम जब अलवर में गए तो तुमने अलवर में अलग तरह की जल संरचना देखी, जब करौली में गए तो अलग तरह की जल संरचना देखी।
जी। जी।
राजस्थान में ही हमने कम से कम भी 130 तरह की विविध जल संरचनाओं का निर्माण किया। हमने तेरह हजार आठ सौ डैम बांध जोहड़ बनाए ना, सब साइट स्पेसिफिक हैं,
जी।
वो एक जैसे नहीं हो सकते।
देखिए, आपने अभी भी एक जो पुस्तक भी आज आपने रिलीज़ करी है, मैं चाहूँगा दर्शकों को एक बार दिखाने के लिए कि आपकी क्या वो जर्नी रही है जिसे कहते हैं।
देखो, ये पुस्तक है, मैंने पिछले सात सालों में, पुस्तक तो छोटी सी है, 120 देशों की यात्रा की और उस यात्रा में जो जो लोग मेरे साथ मिले, जिन्होंने मुझे यात्रा में किसी भी तरह का सहयोग किया, मैंने उनके बारे में छोटे-छोटे नोट इस पुस्तक में लिखे हैं।
जी। जी। जी।
और ये जो पानी है, ये तीर्थ है, ये सैक्रेड है, हमारी लाइफ है ये। इसको बचाने का काम पूरी दुनिया को करने की जरूरत है। जिन जिन देशों ने ये पानी का काम नहीं किया, वो देश जलवायु परिवर्तन शरणार्थी बनके अपने देश छोड़ के उजड़ के यूरोप के शहरों की तरफ जा रहे हैं और यूरोप के शहरी लोग उनको कहते हैं ये शरणार्थी, ये जलवायु परिवर्तन शरणार्थी आ गए हमारे यहाँ।
टेंस बढ़ रहा है, वॉर शुरू हो गया है। ये जो डिस्प्लेसमेंट है ये थर्ड वर्ल्ड water वॉर है। वो third world water war Syria का हो या जॉर्डन का हो या या सोमालिया का हो, इथोपिया का हो, केनिया का हो, ये सब जो डिस्प्लेस हो रहे हैं लोग, वो बेपानी होकर उजड़ रहे हैं।
तो सबसे पहले कि अगर मान लीजिए पानी का काम फिर से निजी से समुदायीकरण हुआ तो इसका जलवायु पे किस प्रकार से परिवर्तन बनेगा और किस प्रकार से भारत के लोग गांव या शहर इस बड़े जो विस्थापन है इससे बच सकते हैं?
आपको मालूम है जब हमने काम शुरू किया था तब हमारे इलाके के सारे लोग बेपानी होके उजड़ गए थे और गांव में रतौंधी रोग था। और तब उस ज़माने में हमारी औरतें गीत गाती थी कि बादल तो आते हैं हर साल मेरे गांव में, पर बरसते नहीं हैं वो, रूठ कर चले जाते हैं कहाँ मैं नहीं जानती। जिस दिन से बादल ने रूठना शुरू किया, मेरा बेटा और बहू भी रूठ कर चले गए। ये दुख भरे गीत गाती थी। अभी वो औरतें क्या गीत गाती हैं? अब बादल आते हैं मेरे गांव में, रूठते नहीं हैं वो, बरसते हैं मेरे खेतों पर, पानी आ गया है मेरे कुएं में। जब से पानी आया मेरे कुएं में, मेरा बेटा और बहू भी लौट आए हैं घर। अब करने लगे हैं खेती, खेतों में है हरियाली और कुएं में है पानी, यही तो है मेरे जीवन की खुशहाली। ये जो गीत है ये तुम्हें बताता है कि ये जलवायु परिवर्तन का अनुकूलन और उन्मूलन है।
जी। जी।
जब तुम पानी को बचाते हो तो पानी धरती के पेट में जाता है, मिट्टी में मॉइस्चर होता है, मिट्टी में मॉइस्चर होता है तो जो उसमें बीज होता है उसमें हरियाली आने लगती है, और वो जो हरियाली है वो एटमॉस्फेयर में से कार्बन का सिक्वेस्ट्रेशन करती है,
जी।
उसका टेम्परेचर पे असर होता है, दबाव, माइक्रो क्लाउड्स बनते हैं।
माइक्रो क्लाउड्स बनते हैं, क्लाउड्स बनते हैं।
ये माइक्रो क्लाउड्स मैक्रो क्लाउड्स को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं, फिर मैक्रो क्लाउड्स और माइक्रो क्लाउड्स मिलके बारिश करते हैं। तो ये जो बड़ा परिवर्तन है, ये जो बुनियादी परिवर्तन है, ये केवल और केवल agriculture crop pattern, rain pattern के साथ link करने से और हमारे एग्रीकल्चर में एडेप्टेशन से ही पॉसिबल है।
जी। आखिरी सवाल मेरा ये होगा आपसे कि जैसे हम लोग ये बात कर रहे हैं, सरिस्का में जंगल जल रहे हैं और कई लोगों का उस पर जो है इस समय नज़र है सरिस्का के ऊपर। आपने तो सरिस्का क्षेत्र में इतना काम किया है, आपने वहाँ कितने जंगल मतलब उगाए हैं, आपने आपने पूरा उसका जलवायु वहाँ का बदल दिया है। आपके दिल में क्या बीत रही है और इसके लिए जो गुनहगार हैं वो कौन है आपके हिसाब से?
देखिए, भाई, जब आग लगती है तो दिल में भी आग लगती है। जानवर मर रहे हैं, जंगल जल रहे हैं, पक्षी सब बेघर हो रहे हैं, तो इसका दुख तो होता ही है। लेकिन तुम्हें मैं ये बता दूं कि जिस इलाके में हमने पानी का काम किया, तुम गए थे ना देवरी में, जहाँ पानी है, हरियाली है, वहाँ आग नहीं लगती।
जी।
ये आग हमेशा उस इलाके में लगती है जिस इलाके में पानी का काम नहीं होता, और वहाँ लोग आते जाते बीड़ी पीते हुए कुछ डाल देते हैं, पत्तों में आग लगती है और वो आग फैल जाती है और फिर ज़िंदगी लोगों की तबाह हो जाती है। पहले तो हमारे गांव के लोग ही उस आग को कंट्रोल कर लेते थे, अब गांव के लोगों के बस की नहीं है खड़े पहाड़ों की आग को कंट्रोल करना। तो अभी राजस्थान सरकार ने थोड़ी अलर्ट होके थोड़ा कोशिश की है कि हवाई जहाज़ से, हेलीकॉप्टर से आग बुझाने का काम कर रहे हैं। तो उम्मीद है जल्दी बुझ जाएगी, जल्दी बुझनी भी चाहिए। आग नहीं बुझी तो ये बहुत बड़ा विनाश होगा। हमें उम्मीद है कि ये आग जल्दी से बुझेगी।
तो धन्यवाद, आप हमारे शो में आए और आपने हमसे इतनी सारी बातें की। दर्शकों, अगर आपको Rajendra Singh जी की बात अच्छी लगी तो उनकी सबसे जो उनका मूल मंत्र है वो मत भूलिएगा कि अपने आप को नदी, अपने दिल को नदी के दिल से जोड़ने की आवश्यकता है। हमारे समाज में हम सबको अपना दिल, दिमाग, शरीर सब कुछ जब हम नदी को दे समर्पित कर देंगे तो नदी हमारा कभी साथ नहीं छोड़ेगी। और अगर आप भी The Wire का साथ नहीं छोड़ना चाहते हैं तो भूलिएगा मत हमारे यूट्यूब चैनल पे अपनी बात कमेंट करने के लिए और हमारे ट्विटर हैंडल पे Krishi ki baat हैशटैग के साथ अपनी बात लिखने के लिए। तो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। The Wire से जुड़े रहिएगा।
Get a sneak peek of exclusive content before everyone else for channel members only. Memberships start at rupees 89. Hit the join button below.